ये है TVS radeon की चाबी, कुछ इस तरह से TVS लिखा हुआ है यहाँ पर चाबी पे। पीछे की साइड देखेंगे TVS का लोगो बना हुआ है। हेलो दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है MS rides में। आज के वीडियो में आप देखेंगे TVS radeon का वॉक अराउंड रिव्यू। दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रखिए, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस बाइक के बारे में बात करें तो इसमें आपको जो इंजन मिलने वाला है 110 cc का इसमें ETFI engine लगा हुआ है, जिसमें आपको जो माइलेज मिलने वाली है 62 kmpl की इसमें माइलेज मिल जाती है। और इसमें फ्यूल टैंक आप देखेंगे, इसमें फ्यूल टैंक आपको इसमें 10 लीटर का मिलने वाला है। दोस्तों यह बाइक 5 वेरिएंट और 12 कलर्स में अवेलेबल है। फ्रंट से आप देखेंगे बाइक का तो आपको वाइजर पर TVS का लोगो मिल जाएगा 3D में, और इसका जो वाइजर है आपको इसमें रेड कलर का मिलने वाला है। और हेडलाइट के चारों तरफ आप देखेंगे क्रोम दिया हुआ है, जिससे बाइक का लुक काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। और इसमें जो हेडलैम्प मिलने वाला है आपको हेलोजन बल्ब का इसमें हेडलैम्प दिया हुआ है। और हेडलैम्प के नीचे साइड आप देखेंगे तो उसमें LED DRS दिया हुआ है। टर्न इंडिकेटर देखेंगे इसमें तो आपको हेलोजन बल्ब के टर्न इंडिकेटर दिए हुए हैं फ्रंट और रियर दोनों में। सस्पेंशन की बात करें तो इसमें आप फ्रंट में देखेंगे telescopic oil damp shock absorber लगा हुआ है और इसमें मडगार्ड ब्लैक कलर का दिया हुआ है। ब्रेकिंग सिस्टम देखेंगे तो इसमें सिंक्रोनाइज ब्रेकिंग सिस्टम लगा हुआ है, 130 mm का ड्रम ब्रेक दिया हुआ है, इसमें ट्यूबलेस टायर लगा हुआ है। दोनों साइड में आप देखेंगे रिफ्लेक्टर दिया हुआ है। इस बाइक के टैंक की बात करें तो इसमें आपको 10 लीटर का फ्यूल टैंक दिया हुआ है। आप देखेंगे इसमें जो टैंक का कलर है इसमें ऊपर रेड कर दिया हुआ है, नीचे ब्लैक कलर का आपको मिलने वाला है। यहाँ पर TVS का लोगो दिया हुआ है और टैंक के दोनों साइड देखेंगे तो आपको टैंक पैड्स मिलने वाला है। राइट साइड में भी देखेंगे तो आपको यहाँ पर सेम पैटर्न में मिलने वाला है TVS का लोगो, यहाँ पर नीचे ब्लैक कलर टैंक पैड यहाँ पर दिया हुआ है। बाइक के दोनों साइड में आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर ETFI लिखा मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जैसे देख पा रहे होंगे ETFI लिखा हुआ एक क्रोम एलिमेंट आपको यहाँ पर मिलने वाला है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे क्रोम दिया हुआ है और ये बाइक का इंजन दिया हुआ है। बाइक पे आप देखेंगे जो इंजन है इस पे TVS red colour में लिखा हुआ है। बाइक के लेफ्ट साइड में आप देखेंगे जो ग्राफिक्स दिया हुआ है रेड कलर का, उस पर आप देखेंगे 3D में radeon लिखा हुआ और आप यहाँ पे देखेंगे ड्यूरा लाइफ लिखा हुआ। रियर सस्पेंशन की बात करें तो इसमें आपको 5 step adjustable hydraulic shock absorber दिया हुआ रियर में। सीटिंग की बात करें तो इस बाइक में जो सीट लगी हुई है काफ़ी अच्छी क्वालिटी की लगी हुई है। इसमें जो कुशन लगा हुआ है काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लगा हुआ है और सीट आप देखेंगे इसमें काफ़ी वाइडर सीट दिया हुआ है और काफ़ी इसमें लॉन्ग सीट आपको मिलने वाली है। पीछे साइड आप देखेंगे बाइक का तो इसमें कैरियर दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, जिसपे आप देखेंगे प्लास्टिक लगा हुआ है जिसपे आप कोई सामान बांध कर ले जा सकते हैं। जैसा कि स्प्लेंडर में आता है सेम उसी पैटर्न में आपको इसमें एक कैरियर मिलने वाला है। दोस्तों इसमें टेल सेक्शन की बात करें तो इस बाइक में आप देखेंगे पीछे साइड TVS लिखा हुआ, टेल लैंप आपको इसमें हेलोजन बल्ब का टेल लैंप दिया हुआ है और रियर इंडिकेटर आप देखेंगे 12 वाट के हेलोजन बल्ब के इंडिकेटर इसमें लगे हुए हैं। रियर ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें आपको जो रियर में ब्रेक दिया हुआ है, ड्रम ब्रेक दिया हुआ है, 110 mm का इसमें ड्रम ब्रेक दिया हुआ है और इसमें आपको ट्यूबलेस टायर रियर में दिया हुआ है।
इंजन की बात करें इस बाइक का तो इसमें आपको जो इंजन मिलने वाली है 109.7 cc का एयर कूल्ड ETFI engine इसमें लगा हुआ है, जिसमें आपको जो मैक्सिमम पावर मिलने वाली है 8.08 bhp की एट 7350 RPM पे आपको मैक्सिमम पावर मिलती है। मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो इसमें आपको जो मैक्सिमम टॉर्क मिलने वाला है 8.7 नैनोमीटर का एट 4500 RPM पे आपको मैक्सिमम टॉर्क इस बाइक में मिल जाता है। यहाँ पे भी देखेंगे ETFI लिखा हुआ है, जैसा कि मैंने पहले बताया कि दोनों साइड में आप देखेंगे ETFI लिखा हुआ। यहाँ पे क्रोम एलिमेंट आपको मिलने वाला है ये बाइक का। यहाँ पर आप देखेंगे किक दिया हुआ है और जो इसमें साइलेंसर देखेंगे आप इस बाइक में तो पूरी तरह से आपको क्रोम से यहाँ पर कवर्ड मिलेगा, जिससे बाइक काफ़ी प्रीमियम लुक में नज़र आती है देखने में। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इसमें क्रोम लगा हुआ है, जो साइलेंसर है पूरी तरह से आपको क्रोम से कवर्ड मिलेगा। और इंजन पे आप देखेंगे TVS red colour में लिखा हुआ है। राइट साइड में आप देखेंगे बाइक के जो ग्राफिक्स किया गया रेड कलर का, इसमें आप देखेंगे radeon लिखा हुआ 3D में, जो काफ़ी अच्छा लगता है। इसमें जो लिखा हुआ है रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे। दोस्तों बात करें इस बाइक के लेफ्ट हैंड बार पे स्विचेस की, तो आप बाइक के लेफ्ट हैंड बार पे आप देखेंगे पासिंग लाइट का switch, high beam low beam का स्विच, टर्न इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच दिया हुआ है। राइट हैंड बार पे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर हेडलाइट का स्विच और यहाँ पर पावर स्टार्ट का स्विच दिया हुआ है। तो बात करें इस बाइक के मीटर कंसोल की, तो इस बाइक में आप देखेंगे एनालॉग मीटर लगा हुआ है किलोमीटर पर आवर के लिए और फ्यूल इंडिकेशन के लिए इसमें एनालॉग मीटर दिया हुआ है। इसमें आप देख सकेंगे किलोमीटर, यहाँ पर TVS का लोगो, फ्यूल इंडिकेशन, यहाँ पर साइड स्टैंड का यहाँ पर इंडिकेशन मिलने वाला है, इंजन चेक की लाइट यहाँ पे दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इस बाइक का जो हेडलैम्प दिया हुआ है हेलोजन हेडलैम्प आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और इसमें आप देखेंगे LED DRS दिया हुआ है नीचे साइड में। अब बात करें बाइक के डायमेंशंस की, तो इस बाइक का जो ओवरऑल लेंथ दिया हुआ है 2025 mm के दिया हुआ है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इसमें आपको जो ग्राउंड क्लियरेंस मिलने वाली है 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया हुआ है। ओवरऑल हाइट इसमें आपको 1080 mm का मिलने वाला है इस बाइक में। व्हील बेस की बात करें तो इसमें आपको जो व्हील बेस दिया हुआ है इस बाइक में 1265 mm का व्हील बेस दिया हुआ है। तो दोस्तों ये रहा TVS radeon का वॉक अराउंड रिव्यू। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching.